ये कहें तो रासलीला और देश की जनता कहे तो करेक्टर ढीला। पनौती है, पनौती ही रहेगा। तब चुनाव आयोग अंधा बन जाता है, बौना बन जाता है। इतना ज़्यादा त्रस्त हो गई है बीजेपी की केंद्र सरकार से, बेरोजगार नौजवान दुखी है। इनको जो है अंधविश्वास इनके ऊपर पर डाल दिया है कि मुझे रिसीव नहीं करते हैं, मेरे साथ मंच नहीं शेयर करते हैं देश के प्रधानमंत्री के साथ। तो देश का सबसे बड़ा पनौती यही मौजूद है। हार गई INDIA. तो वहाँ से पनौती शब्द का इजाद हुआ। पनौती का मतलब होता है अवधी और भोजपुरी में पनौती कहते हैं, हिंदी में सत्यानाशी कहते हैं, हमारे गांव की बोलचाल भाषा में अभागा कहते हैं।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से पांच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं, आज 30 तारीख है, आज तेलंगाना में वोट डल रहे होंगे, वोट डाल रहे होंगे लोग और रिजल्ट भी नज़दीक है, 3 दिसंबर को इसके रिजल्ट भी आ जाएंगे। कैसा रहेगा INDIA वर्सेस जो एनडीए चल रहा है, उसी पे हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं चतुर्वेदी जी, तो इन्हीं से हम जानेंगे क्या लग रहा है 3 दिसंबर को रिजल्ट में क्या होगा।
CONGRESS की बम्पर जीत होगी, पांचों इस राज्य में हमारी सरकार बनने जा रही है। मैं मध्य प्रदेश और राजस्थान में ऑब्जर्वर था, वहाँ मैं जमीनी हकीकत बता सकता हूँ। जनता खुद ब खुद इतना ज़्यादा त्रस्त हो गई है बीजेपी की केंद्र सरकार से, बेरोजगार नौजवान दुखी है, मजदूर दुखी है, किसान दुखी है, महिलाएं दुखी हैं। तो ये बताइए ओटवा इनको कौन देगा? आप खुद सोचिए। वहाँ बीआरएस से दुखी हैं, साउथ INDIA में बीजेपी का कुछ लेना देना नहीं है, ये तीन स्टेटों में है। देश के प्रधानमंत्री जा रहे हैं तेलंगाना, भाषण दे रहे हैं कि पता नहीं तेलंगाना के मुख्यमंत्री को किसने जो है शक पैदा कर दिया है, किसने किसने भ्रमजाल में इनको फंसा दिया है, किसने इनको जो है अंधविश्वास इनके ऊपर पर डाल दिया है कि मुझे रिसीव नहीं करते हैं, मेरे साथ मंच नहीं शेयर करते हैं देश के प्रधानमंत्री के साथ। किसी ने बता दिया है कि जो है देश के प्रधानमंत्री की छाया हमारे ऊपर पड़ जाएगी, मतलब जो है वहाँ के मुख्यमंत्री, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के ऊपर, तो उनका सत्यानाश हो जाएगा। यानी MODI जी मान गए कि मैं पनौती हूँ, पनौती हूँ, पनौती हूँ।
हाँ।
पहले जैसे आपको मैं बता दूं पनौती शब्द कैसे ईजाद हुआ।
हाँ।
दरअसल वहाँ गुजरात में मैच हो रहा था वर्ल्ड कप क्रिकेट का, ऑनलाइन भारत हार चुका था। ऑनलाइन आज तक पर और न्यूज़ एटीन में दर्शकों का विचार लिया जा रहा था। दर्शकों ने कहा कि पहले तो हम समझे कि हम लोग पनौती साबित हो रहे हैं, मैच देखने नहीं आए होते तो काश INDIA, लेकिन पीछे मुड़ के देखा तो देश का सबसे बड़ा पनौती यही मौजूद है, हार गई INDIA. तो वहाँ से पनौती शब्द का इजाद हुआ। पनौती का मतलब होता है, अवधी और भोजपुरी में पनौती कहते हैं, हिंदी में सत्यानाशी कहते हैं, हमारे गांव की बोलचाल भाषा में अभागा कहते हैं, और पंजाबी में नासपीटा कहते हैं, उर्दू में मनहूस कहते हैं।
जिस तरीके से आप मोदी को पनौती बोल रहे हैं, इसमें तो, तो मैच था, इसमें हार जीत तो चलती रहती है, किस्मत की बात होती है, कोई अच्छा नहीं खेला, इसमें मोदी की क्या गलती, वो तो मैच देखने गए थे ना, सपोर्ट करने गए थे उनको।
अब अब मैं आप मैं आपको बता रहा हूँ, ये पाकिस्तान गए, ये पहले 2014 में शपथ लिए, ज्यों शपथ लिए त्यों देश की दो ट्रेन आपस में टकरा गई, काफी लोग मर मुरा गए, ये हुआ। उसके बाद ये गए पाकिस्तान, नवाज शरीफ की सरकार थी, उनसे मिलने नवाज शरीफ निपट गए। AMERICA गए डोनाल्ड ट्रंप के प्रचार मंत्री बन करके, विश्व के पहले प्रधानमंत्री हैं दुनिया के जो प्रचार मंत्री चमचागिरी में चले गए। डोनाल्ड ट्रंप निपट गए, हार गए। उसके बाद ये जापान के प्रधानमंत्री से गलबहियाँ किए, गलबहियाँ किए तो पता चला जापान का प्रधानमंत्री चुनाव भी हार गया, अब बाद में वहाँ की जनता ने उनको निपटा दिया, अल्लाह को प्यारे हो गए। उसके बाद अभी इजराइल हमास युद्ध हो रहा था फिर फिलिस्तीन का, तीनों ने इजराइल का सपोर्ट कर दिया। पता चला कि बेंजामिन नेतन्याहू पूरा जो घुटने के बल आ गए हैं, वहाँ की जनता अब इनके खिलाफ नारे लगा रही है, जब इजराइल बर्बाद हो चुका है। तो कहावत है ना हम लोगों के वहाँ, <coughs> जहाँ जहाँ <coughs> पग पड़े संतन के हो गए बंटोधार। ये जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ सत्यानाश हो जाता है। अभी टनल के पास इनको ईश्वर ने सद्बुद्धि दी, नहीं गए,
हाँ।
क्योंकि वहाँ टनल के पास जो मजदूर थे, मजदूरों ने मजदूरों को बचाया। विश्वास सूत्रों से ज्ञात हुआ कि मजदूरों को दो तीन दिन यहाँ दिल्ली में रोक लिया गया था, न तो बारह मीटर तो एक ही दिन में खोद खाद के निकाल लिए होते। वहाँ पे मौसमी सिंह गई थी, आज तक की पत्रकार हैं, हमारी लखनऊ की तहजीब की नगरी की हैं। अंजना ओम कश्यप ने कहा कि भाई मौसमी वहाँ पहुँची हो तो पांच लोग निकले हैं, अब निकल रहे हैं धीरे धीरे लोग, तो तुम तो शुभ साबित होई। तो कहा हाँ जी अंजना, मैं तो शुभ हूँ लेकिन पनौती नहीं हूँ।
हम्म।
तो अब
अगर, अगर मोदी जी पनौती होते तो नौ साल से सत्ता में जो देश चला रहे हैं, विश्व गुरु बना रहे हैं, उसका क्या फिर पनौती बोल रहे हैं आप? जनता तो बोल ही रही है, साथ में राहुल गांधी भी बोल रहे हैं पनौती है। इस तरीके से बोलना क्या सही बात है?
आप मुझे बता दीजिए, ये पचास लाख की गर्लफ्रेंड के हैं, CONGRESS की विधवा के हैं, जर्सी गाय के हैं, फिजिशियन बछड़ा के हैं, पप्पू के हैं, मूर्खों के सरदार के हैं। ये कहें तो रासलीला और देश की जनता कहे तो करेक्टर ढीला।
तो आप बदला लेंगे क्या उनसे कि उन्होंने पप्पू बोल दिया तो आप पनौती बोलेंगे उन्हें?
क्यों नहीं लेंगे? बोलेंगे, पनौती है पनौती है पनौती है पनौती है पनौती है, पनौती ही रहेगा।
हाँ। हाँ।
हाँ।
कैसे पनौती हैं भाई? वो, वो इतनी सारी योजनाएं लाए हैं, लोग लाभ उठा रहे हैं उनका।
कौन सी योजना है? कौन सी योजना है? ये झूठ बो, बो, बोलने के सिवा और कुछ नहीं बोल सकते। ये बेवजह ईडी और सीबीआई को भेज करके परेशान कर रहे हैं। तमाम संस्थाओं को अपने बीजेपी कार्यालय की नर्तकी बना रखा। देश का चीफ इलेक्शन कमिश्नर, अभी बालाघाट का घटना सुनी है कि नहीं? तमाम वीडियो वायरल हो रहा। भाई आप तीन को बैलेट पेपर गिना जाता है और आप पहले ही खुलवा दिया स्ट्रांग रूम का, किसने इजाजत दिया? और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कुछ नहीं बोलता। देश का प्रधानमंत्री जो है राहुल गांधी को मूर्खों का सरदार बोलता है, तब चुनाव आयोग अंधा बन जाता है, बौना बन जाता है, नहीं भेजता है नोटिस।
योगी जी कह रहे हैं कि 10 करोड़ लोगों ने जो आयुष्मान योजना है उसका लाभ उठाया है उन्होंने।
कहां से आयुष्मान हुए? वहां तो पचास लाख की आयुष, अरे एक ही आयुष्मान योजना से, एक ही मोबाइल से कई कई हजार लोगों का एसएमएस चला गया है। क्या बात कर रही हूँ? उससे बड़ा घोटाला कहाँ हुआ है? सबसे ज्यादा घोटाला तो आयुष्मान घोटाला हुआ है। आप बता रही हैं, जाइए ना राजस्थान में पूछिए, पचास लाख तक दवा अगर गरीब आदमी बीमार पड़ता है तो फ्री, क्या वो किसी हॉस्पिटल में इलाज करा, सरकार वहन करे।
मोदी जी जगह जगह राज्यों में जाके जहाँ चुनाव हो रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं, प्रचार हो रहा है उनका, सरकार उन्हीं की बनेगी।
क्यों आप, आपको भी दिव्य स्वप्न देखने की आदत पड़ गई है क्या? मुझे बताइए, दिव्य स्वप्न देखने की आदत पड़ गई है? आप भी गोदी मीडिया बन गई हैं। आप अंजना ओम कश्यप और चित्रा अग्रवाल, दीपक चौरसिया और अमीश देवगन यही हो गई हैं, या तिहाड़ी चौधरी बन गई हैं? जो सत्य है सत्य को स्वीकार करना सीखिए।
तो आप ही आप ही बता दीजिए ना, 3 दिसंबर को फिर किसकी सरकार बनेगी?
तीन तारीख को आ रहा, CONGRESS की सरकार बनेगी।
इस तरीके से ये सेमीफाइनल हुआ, फिर फाइनल में जो लोकसभा चुनाव आने वाले हैं फिर उसमें क्या होगा?
उसमें होगा कि मोदी जी गए हो, राजा, राजा बाबू गए हो, सरकार जा रही है इनकी।
मोदी जी गए, पर वो तो कह रहे हैं ना कि हम झंडा फहराएंगे लाल किले से।
जबरदस्ती तिहाड़ों में झंडा फहराया जाता है।
तो आपको लग रहा है कि इस बार मोदी का सुपड़ा साफ होने वाला है?
भाई देश की महिलाएं नाराज हैं, देश का किसान नाराज है, देश का बेरोजगार नौजवान नाराज है, देश के कर्मचारी नाराज हैं।
किसान तो कहते हैं कि 2014 के बाद एक वही सरकार है जो भाजपा सरकार है जो उनकी मदद करी है, उनके लिए इतनी योजनाएं लाए हैं, 6000 प्रतिवर्ष दे रहे हैं वो।
डॉक्टर मनमोहन सिंह का नाम सुनी है, देश के प्रधानमंत्री रहे हैं, दुनिया के सबसे बड़े अर्थशास्त्री रहे हैं। जब पूरे विश्व में मंदी थी, भारत को बचा ले गए। एक ही पेन से और एक मिनट के अंदर देश के किसानों का पचहत्तर हजार करोड़ कर्जा माफ कर दिया था। ये तो ADANI का कर्जा माफ करते हैं, मुकेश अंबानी का माफ करते हैं, किसी किसान का कर्जा माफ किए हैं? एक हजार से ऊपर आप गैस सिलेंडर CONGRESS शासित राज्यों में पाँच सौ रुपया में सिलेंडर मिल रहा है, वो कैसे कर रही है CONGRESS? हाँ,
तो इस, तो इस बार पक्का लग रहा है 2024 में मोदी की सरकार साफ।
साफ है दुकानदारी साफ।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमने इनसे बात करी है, कह रहे हैं कि जो 3 दिसंबर को रिजल्ट आने वाला है उसमें भी, अ, भाजपा सरकार का जो सुपड़ा है वो साफ होते हुए नजर आ रहा है। 2024 में भी मोदी सरकार नहीं आएगी, उसकी जगह INDIA अपनी सरकार बनाएगी, इनका ये भी कहना है। बाकी फैसला जनता के हाथ में, अब देखते हैं क्या होता है, 3 दिसंबर ही बताएगा किसकी सरकार होगी, INDIA या फिर एनडीए। बाकी आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें JANHIT AWAZ.